नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Layer3 Education में। और आज मैं आपके लिए हिंदी का mock test नंबर तीसरा लेकर आया हूँ। अपनी रोज़ शाम को छः बजे हिंदी की क्लास हो रही है ग्रामर की, जिसमें अपन बीस बीस क्वेश्चन डेली कर रहे हैं। तो आज आपका mock test नंबर तीसरा है, जिसमें हम अपन इकतालीस से साठ तक के क्वेश्चन करेंगे। आज आपको इसमें अट्ठारह नंबर लेके आने हैं। कितने? अट्ठारह। आज आपका टारगेट रहेगा अट्ठारह। ठीक है, आपको बीस कॉपी पेन लेकर बैठना है और आपके बीस में से आपको अट्ठारह लेकर आने हैं, तभी आप हमको लगेगा कि आपकी हिंदी की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही है। तो आपको डेली रोज़ बीस बीस क्वेश्चन देखना है तो आपके अच्छे से क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। तो मैं आपके लिए सारे मिक्स क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। ठीक है, बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। फोर्टी वन, ये बताएं, आज ये अच्छे से अच्छे क्वेश्चन लेकर आया हूँ मैं आपके लिए। पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? बताएं, आदिकाल, रीतिकाल, भक्तिकाल या आधुनिक काल। पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? तो आपने लगा दिया होगा सही आंसर। हमारा सही आंसर होगा option number A, Prithviraj Raso आदिकाल की रचनाएं हैं। कौन से काल की रचनाएं हैं? आदिकाल की। अगला क्वेश्चन फोर्टी टू, हिंदी की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? प्राकृत, संस्कृत, शौरसेनी या अपभ्रंश या मगधी। बताएं हिंदी की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ये भी आपको सब याद है, हिंदी की उत्पत्ति संस्कृत भाषा से हुई है। ऑप्शन नंबर बी। किस भाषा से हुई है? तो हिंदी की उत्पत्ति हुई है संस्कृत भाषा से। राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे कौन? बीजी खरे, राजा लक्ष्मण सिंह, प्रताप नारायण सिंह या ईशा अल्लाह ईशा अल्लाह। बताएं राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इसको बीजी राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे बीजी खरे। कौन थे? बीजी खरे। अगला क्वेश्चन है, ये बताएं दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन भारत के किस शहर में आयोजित किया गया? नागपुर, नई दिल्ली, जयपुर या भोपाल। बताएं दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन भारत के किस शहर में आयोजित किया गया? तो दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन भोपाल में आयोजित किया गया था। कहाँ आयोजित किया गया था? दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन भोपाल में आयोजित किया गया था। और हिंदी आपको एक क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन, किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं, संधि कहते हैं या क्रिया कहते हैं? तो सबने लगा दिया होगा सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए, किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को हम कहते हैं संज्ञा। और संधि दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे हम कहते हैं संधि। देखो मैं एक बार आपको बता देता हूँ, हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर ए संज्ञा। किसी व्यक्ति, वस्तु और स्थान के नाम को हम कहते हैं संज्ञा। सर्वनाम किसे कहते हैं कि वे विकारी शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग में किए जाते हैं उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। मतलब संज्ञा के स्थान पर जो प्रयोग किए जाते हैं ना उन्हें हम कहते हैं सर्वनाम। जैसे मैं, हम और तुम, ये संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं इसलिए हम इन्हें सर्वनाम कहते हैं। और संधि दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे हम कहते हैं संधि। और क्रिया किसे कहते हैं बताएं? क्रिया, क्रिया वह शब्द जो कार्य के होने या का बोध हो उसे कहते हैं हम क्रिया। वह शब्द जो कार्य के होने का बोध कराए उसे हम कहते हैं क्रिया। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए संज्ञा। किसी व्यक्ति, वस्तु और स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। ये बताएं, रंग शब्द से क्रिया बनती है, बताएं रंग वाला, रंगना, रंगीला या रंगरेज। तो रंग शब्द से क्रिया बनती है, बताएं। तो आपने लगा दिया होगा रंग शब्द से क्रिया है रंगना, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। निम्न में से कौन सा संयुक्त स्वर है? कल ही बताया मैंने आपको, अ, उ, ई, आ और ओ। बताएं निम्न में से कौन सा संयुक्त स्वर है? तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ओ। संयुक्त स्वर कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। क्या पूछा है? निम्न में से संयुक्त स्वर है ओ। ओ कैसे मिलकर बना है बताएं? कल ही बताया था, अ प्लस उ, अ प्लस उ से मिलकर बना है ओ, इसे हम कहते हैं संयुक्त स्वर। तो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। और इन्हें क्या कहते हैं? ई, उ और ई, ई और आ, इन्हें कहते हैं हम ह्रस्व स्वर। क्या कहते हैं? ह्रस्व स्वर हैं ई, उ, आ। ह्रस्व स्वर है नहीं, ये है दीर्घ स्वर। दीर्घ स्वर है, बड़े हैं उ, ई और आ, इन्हें हम कहते हैं दीर्घ स्वर। और संयुक्त स्वर हैं ओ। ठीक है, किससे मिलकर बना है? अ प्लस ओ से मिलकर बना है ओ। देवेश में कौन से संधि है? दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, गुण संधि या यण संधि? देवधन ईश, ऑप्शन नंबर सी गुण संधि। संधि के ऊपर मैंने अच्छे से ट्रिक से बता रखा है, पुराने वीडियो जिन्होंने नहीं देखे हैं वो एक बार playlist में देख लेना। मैंने आपके गणित पेडालॉजी के 33 क्वेश्चन बना के आपको ग्रुप में सेंड कर दिए हैं वीडियो। उसके बाद मैंने आपके हिंदी ग्रामर पढ़ा दिए हैं, हिंदी पेडालॉजी करा दी है, मैंने आपको सारी प्लेलिस्टें ग्रुप में सेंड कर दी हैं।
मैं आपको संधि एक बार और शॉर्ट से बता देता हूँ। दीर्घ संधि, दीर्घ संधि में क्या होता है, सेम से सेम मिले, मतलब आ ई उ बने, सेम से सेम मिलेगा और बड़ा बनेगा, मतलब अ से अ मिलेगा तो बड़ा आ बनेगा। सेम से सेम मिले वहाँ होगा दीर्घ स्वर संधि। गुण स्वर संधि में ए ओ अर बनेगा, क्या बनेगा, ए देवेश। ये देखो गुण संधि में क्या है, दे धन एश, ए बना है, ए ओ अर बने वहाँ है गुण संधि। वृद्धि संधि, वृद्धि संधि में जहाँ भी डबल मात्रा आए वहाँ वृद्धि संधि होगी, ठीक है। गुण संधि, गुण संधि में ए ओ अर बने, ये बता दिया। दीर्घ संधि, दीर्घ संधि में सेम टू सेम मिले। और यण संधि में, यण संधि में कहीं भी भी य र और व इनके आगे अगर आगे अगर आधे अक्षर आते हैं तो वहाँ होती है यण स्वर संधि। इसका पूरा शॉर्ट से मैंने वीडियो बता रखा है आपको, वो देख लेना आप, सब पता चल जाएगा आपको। अगला क्वेश्चन है, आप सभी की मुस्कुराहट, आप जो वीडियो देख रहे हैं ना, आप सभी की मुस्कुराहट अत्यंत प्यारी है। इस वाक्य में प्रयुक्त मुस्कुराहट शब्द कौन सी संज्ञा है, बताएं। जो आप जितने भी हम स्टूडेंट जो आज वीडियो देख रहे हैं, तो इसीलिए आपके ऊपर एक क्वेश्चन है कि आप सभी की मुस्कुराहट अत्यंत प्यारी है, इस वाक्य में प्रयुक्त मुस्कुराहट शब्द कौन सी संज्ञा है, जातिवाचक, भाववाचक, गुणवाचक या व्यक्तिवाचक। तो ये मुस्कुराहट है भाववाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा। अगला क्वेश्चन है, पूजा चाकू से सब्जी काटती हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है, कर्म कारक, करण कारक, अपादान कारक या संप्रदान कारक, बताएं। पूजा चाकू से, चाकू से सब्जी काटती हैं, तो इसमें कौन सा कारक है, बताएं। कारक होते हैं आठ प्रकार के, कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए, अपादान से, अधिकरण में पर, संबंध का की रे और संबोधन हे ओ अरे। तो पूजा चाकू से सब्जी काटती हैं, इसमें कौन सा कारक है, बताएं। तो इसमें करण कारक है। कौन सा कारण है, करण कारक है। पत्ता पेड़ मतलब पेड़ से अलग हो रहा है, वहाँ होता है अपादान कारक। या तो चाकू से सब्जी काट रही है तो ये करण, ये करण कारक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, ललित ललाम किसका ग्रंथ है, बताएं। जसवंत सिंह, भूषण, पद्माकर या मतीराम। ललित ललाम किसका ग्रंथ है? तो ललित लल, ललित ललाम है मतीराम जी का। किसका ग्रंथ है? मतीराम जी का, ऑप्शन नंबर डी। ये बताएं, रस कलश किसकी रचना है? श्रीधरक पाठक, अयोध्या सिंह उपाध्याय, गया प्रसाद शुक्ल या मैथिली शरण गुप्त। बताएं रस कलश किसकी रचनाएं हैं?
तो रस कलश रचनाएं हमारे अयोध्या सिंह उपाध्याय, जिनका एक और नाम है हरिओध। अगर आपसे पूछ ले रस कलश किसकी रचना है और ये नाम नहीं आए और ये आ जाए हरिओध, तो ऑप्शन नंबर दोनों सही है। रस कलश किसकी रचना है? तो रस कलश है अयोध्या सिंह उपाध्याय। अगला क्वेश्चन है, शब्द अनवर का संधि विच्छेद है, कौन सा अनवर का सही संधि विच्छेद है? अनु प्लस अय, अनु प्लस आय, अनु प्लस अय या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी अनु प्लस अय, अनवर का संधि विच्छेद क्या होगा? अनु प्लस अय। 54 जो आंखों के सामने न हो, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप हम मेरे आंखों के सामने न हो तो इसे क्या कहेंगे? जो आंखों के सामने न हो, प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष, दूरस्थ और परोक्ष। बताएं जो आंखों के सामने न हो उसे क्या कहेंगे? तो उसे हम कहेंगे, जो आंखों के सामने न हो उसे कहेंगे अपन परोक्ष। क्या कहेंगे? परोक्ष। अगला क्वेश्चन है 55, पेट में लगने वाली आग दावानल, जठरांगीन, वर्णनावल या कोई नहीं। पेट में लगने वाली आग को क्या कहेंगे? तो ऑप्शन नंबर बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर बी, पेट में लगने वाली आग जठरांगीन। क्या कहेंगे? जठरांगीन। अगला क्वेश्चन है, आगे कुआं पीछे खाई का अर्थ बताएं। चारों तरफ जल ही जल, रास्ते का बंद होना, दोनों ओर मुसीबत और बीच में निकल भागना। बताएं आगे कुआं पीछे खाई, बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों ओर मुसीबत। अभी आपके साथ यही चल रहा है, आगे कुआं पीछे खाई। संविदा की तैयारी करें कि नहीं करें, एग्ज़ाम आगे बढ़ गई, एग्ज़ाम तैयारी नहीं करोगे और एग्ज़ाम आ जाएगी तो फेल हो जाओगे, तो फिर दोनों तरफ मुसीबत ही मुसीबत है। तो आगे कुआं पीछे खाई, इसलिए आपको लगातार तैयारी करते रहना चाहिए। अगला क्वेश्चन बताएं, ये लो, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ बताएं। अधिक समीप होना, कष्ट देना, अधिक प्रिय होना या पालतू होना। बताएं। तो नाक का बाल होना इसका सही आंसर होगा अधिक प्रिय होना। हिंदी भाषा में जो ध्वनि, हिंदी भाषा की जो ध्वनि जो स्वतंत्र रूप से बोली जाती है या लिखी जाती है उसे एक स्वर कहेंगे, व्यंजन कहेंगे, वर्ण कहेंगे या अक्षर कहेंगे। बताएं। तो जो स्वतंत्र रूप से बोली जाती हैं उसे हम कहते हैं स्वर, ऑप्शन नंबर ए। कृदंत प्रत्यय किसके साथ जुड़ते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, धातु और विशेषण। बताएं कृदंत प्रत्यय किसके साथ जुड़ते हैं?
तो कृदंत प्रत्यय जुड़ते हैं धातु के साथ। किसके साथ? ऑप्शन नंबर सी। आज का आखिरी क्वेश्चन, ये छंद पढ़ाए थे मैंने आपको, तो इसमें बता दीजिए अब चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? चौबीस, सोलह, ग्यारह और तेरह। क्या बताया था मैंने? चोगीरो हरी। अगर किसने छंद का वीडियो नहीं देखा है तो वो एक बार वीडियो देख ले। बताएं चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, चौपाई छंद में होती हैं सोलह मात्रा। क्या बताया था मैंने? चोगीरो हरी। चौपाई में बताया था मैंने सोलह। सोचो गीतिका में क्या बताया था? छब्बीस, छब्बीगी। रोला में चौबीस मात्रा, ये रोला में चौबीस मात्रा और हरी गीतिका में अट्ठाईस मात्राएं। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। चौपाई में होती है सोलह मात्रा और चौबीस मात्राएं में होती हैं रोला में होती हैं, गीतिका में होती है छब्बीस और हरी गीतिका में अट्ठाईस। ये आज आपके बीस क्वेश्चन है और आज आपको इस mock test तीसरे में बीस में से आपका है अट्ठारह, अट्ठारह नंबर आने चाहिए जब आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपको रोज़ सुबह क्लासें मिल रही हैं, आपको चार बजे से क्लासें मिल रही हैं, आपको आठ बजे हिंदी का, हिंदी पेडालॉजी का एक वीडियो आ जाता है, गणित का एक वीडियो आ जाता है और शाम को एक हिंदी ग्रामर का वीडियो आ जाता है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।